चल हट हमारा भतीजा क्यों कहता है जी उस दिन तो कह दिया कि उसके खून और मेरे खून में फर्क है वो मेरा भतीजा नहीं है ये बयान है केंद्रिय मंत्री पसुपती कुमार पारस का 9 अप्रैल 2023 को पत्ना में प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान जैसे ही पत्रकार ने पसुप इने बाद दिल्ली में दोनों चाचा भतीजा साथ खड़े दिखें तस्वीरें आप देख रहे हैं चिराग पास्वान ने पसुपती पारस के किस तरह से पैर चुए वही चिराग ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के भी पैर चुकर आसिरवाद लिए चिराग के पियासत दूसरों से बिलकुल जुदा है यह सच है कि बिहार की राजनिती में अति पिछड़ा और दलिद वोटों पर किसी एक नेता का कुछ कबजा रहा उसमें दिवंगत रामविलास पास्वान का नाम सबसे पहले आता है बिहार के दलितों में रामविलास पास्वान की चबी एक अलग तरह के नेता की थी जब भी राम विलास पासवान बिहार से चुनाओ लड़े लोगों ने दिल खोल कर वोट दिया बिहार में महा गडबंदन की सरकार है लोजपार राम विलास के नेता चिराग पासवान को मालूम है कि लोग सभा चुनाओ में बहतर परफॉ दोनों जरूरी है बीजेपी दोनों को साध कर चल रही है कल तक एक दूसरे का चहरा नहीं देखने वाले दोनों चाचा भतीजा सौम्यता के साथ पिये मोदी के पीछे खड़े हो गए हैं इसे देखकर आपको अंदाजा हो गया होगा कि बीजेपी जो चाहेगी वही होगा बीजेपी को ये पता है कि पसुपती कुमार पारस पर सियासी लगाम लगा कर रखनी है तो चिराग को साथ रखना होगा साथ ही यदि चिराग पासवान पर लगाम लगा कर रखना है तो पारस को भी साथ रखना होगा बता दे कि राम बिलास पासवान के नित्रितों में और विभाजित लोजपा ने 2019 में 6 लोगसभा सीट पर चुनाव लडा था और बीजेपी के साथ सीट के बटवारे के तहत उसे राज्यसभा की एक सीट भी मिली थी लोजपा में विभाजन के बाद बने दूसरे गुट रास्ट्रिय लोग जनसक्ती पाटी के प्रमुख चिराग के चाचा और केंद्रिय मंत्री पसुपति कुमार पारस हैं जो केंद्र के सत्ता रूड गठबंदन का हिस्सा हैं फिलाल दो हजार चौबिस लोग सभा चुनाओ के लिए चिराग पासवान छे सीट पर दावा ठोक रहे हैं चिराग अपने पिता की परमपरागत हाजी पुर सीट को छोड़ने के मूड में नजर नहीं आ रहे हैं फिलाल हाजी पुर सीट से रामपिलास पासवान के भाई पसुपती पारस सांसद हैं वो एंडिये के साथ भी हैं और केंद्रिये मंत्री भी हैं वहीं चिराग पासवान खुद बिहार की जमुई सीट से सांसद हैं झाल झाल झाल